हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो शुरू करते हैं आज का एपिसोड एपिसोड 11 रेवा और राजन मेहरा विला। अब तक, कहानी में अब तक हमने देखा कि श्रेया एंटीक मार्केट से लाई हुई अंगूठी को साफ करती है। उसके बाद वो अंगूठी बहुत ही अट्रैक्टिव और ब्यूटीफुल लग रही थी। उस पर रेड कलर का डायमंड लगा हुआ था। श्रेया उस अंगूठी को अपने राइट हैंड के रिंग फिंगर में पहन लेती है। अंगूठी को पहनते हैं उसे अपने शरीर में एक अजीब सी ही ठंडक महसूस होता है। अचानक उस अंगूठी से रोशनी निकलती है, उसी के साथ उस अंगूठी की आवाज़ उसके कानों में पड़ती है, जो उसे अपने बारे में बता रही थी कि वो एक सौ साल पुरानी अंगूठी है। उसका एक स्टोर रूम की तरह यूज़ किया जाता है। उसमें 200 स्क्वायर मीटर स्पेस अभी है। जैसे ही श्रेया की पावर बढ़ेगी वैसे ही उसका स्टोर स्पेस भी बड़ा हो जाएगा। श्रेया उसमें कुछ भी स्टोर कर सकती है और बाहर निकल सकती है। वो अंगूठी सिर्फ श्रेया से कांटेक्ट कर सकती है, क्योंकि श्रेया के अंदर पावर थी। अगर श्रेया उसका यूज़ करना चाहती है तो उसे अपना खून उस पर डालना पड़ेगा। श्रेया अंगूठी के बारे में जानकर पहले तो शोक होती है, बाद में उसे खुश भी हो रही थी। अंगूठी जैसा उसे करने को कहती है, वो वैसा ही करती है। अंगूठी की हेल्प से श्रेया उसके अंदर के स्टोर स्पेस में एक बुक ढाल कर फिर उसे बाहर निकलती है। वो अंगूठी के अंदर के स्टोर स्पेस में झाँक कर भी देखती है, उसमें क्या क्या मौजूद है। उसके बाद वो अंगूठी के कहने पर उसे आराम करने को कहती है और जब उसे उसकी ज़रूरत हो तब उसे बुलाने पर आ जाने के लिए कहती है। इस पर अंगूठी भी जी मास्टर कहती है। अब आगे अंगूठी के साथ बात करने के बाद श्रेया अपनी पढ़ाई करने लगती है। उसके फाइनल एग्जाम में बस तीस डेज रह गए थे और उसे अच्छे कॉलेज में एडमिशन भी लेना था। उसके पास फोटोग्राफिक मेमोरी थी, इसलिए वो कोई भी चीज़ जल्दी याद कर सकती थी या यूँ कहे एक बार देखने से या पढ़ने से उसे वो सब आसानी से कभी भी फिर याद कर सकती थी, पर उसके लिए पढ़ना तो पड़ेगा ना। ये से ही पढ़ाई करते टाइम कब बीता उसे पता ही नहीं चला। दिन का टाइम हो गया था। एक सर्वेंट उसे आकार बताता है कि मैडम आ गई, यानी कि श्रेया की मॉम आपको खाने के लिए बुला रही है। श्रेया उससे कहती है, ओके मैं नीचे आ रही हूँ, मॉम को बताना। उस पर सर्वेंट श्रेया से कहता है, जी मिस, कहकर चला गया। कोष्टक डॉट। सर्वेंट के जाने के बाद श्रेया जल्दी से बाथरूम में जाकर फ्रेश होकर ड्रेस चेंज करके नीचे चली जाती है। नीचे आकर वो देखती है कि हॉल में उसकी मॉम बैठी हुई किसी से बात कर रही है। वहां पर दो लेडीज और एक आदमी बैठे थे। श्रेया को बस उनकी पीठ दिखाई दे रही थी, क्योंकि उन तीनों का चेहरा उसकी मॉम की तरफ था। वो लोग उसके मॉम के सामने बैठे थे। श्रेया के सामने उसके मॉम का फेस था और उन तीनों का चेहरा उसके मॉम की तरफ, उसकी तरफ उनकी पीठ थी। श्रेया की मॉम जब श्रेया को सीढ़ियों से नीचे आते देखती है तो वो उसे अपने पास बुलाती है। श्रेया अपनी मॉम की बात सुनकर उनके पास जाने लगती है।
श्रेया जी श्रेया को सबसे इंट्रोड्यूस कराना चाहती थी। श्रेया जब अपने सामने बैठे लोगों को देखती है तो शोक हो जाती है। वो तीनों और कोई नहीं बल्कि रेवा, राज एंड आराधना कपूर थे, जो कि श्रेया की सौतेली बहन, मंगेतर एंड सौतेली मॉम थी पिछले जन्म में। श्रेया अपने सामने रेवा और राज को देखकर उसके साथ हुआ सब कुछ किसी रिल की तरह उसके सामने आने लगता है। कैसे इन लोगों ने उसे इतनी बेरहमी से मार डाला। राज का उससे झूठी फ्रेंडशिप करना और उससे शादी करने के लिए प्रपोज करना, बस उसके प्रॉपर्टी के लिए। राज और रेवा को देखकर श्रेया को पसीना आने लगता है। उन्होंने उसे कितनी बेरहमी से मार डाला वो सब उसके आंखों के सामने आ जाता है। एक पल के लिए श्रेया डर ही जाती है। सिया जी जब श्रेया को बिना हिले डुले ये से खड़ी देखती है तो उसे अपने पास बुलाती है। श्रेया अपनी मॉम की आवाज़ से होश में आती है और जल्दी से अपने एक्सप्रेशन बदल लेती है, खुद को नॉर्मल करके अपने मॉम के पास चली जाती है। श्रेया अपने मन में कहती है, रेवा और राज अब जब तुम लोग मेरे सामने आ ही गए हो तो तैयार हो जाओ, अब मैं तुम लोगों से अपने साथ हुए धोखे का बदला कैसे लेती हूँ बस देखते रहो। मैं इतनी जल्दी तुम लोगों से बदला नहीं लेना चाहती, पर अब मेरे सामने तुम लोग खुद ही चलकर आ ही गए हो तो अब मैं तुम लोगों को तड़पा तड़पा के मारूंगी। नहीं नहीं, तुम लोगों को तो आसानी से मौत भी नसीब नहीं होगी। तुम लोगों ने सिर्फ प्रॉपर्टी के लिए मेरे प्यार और दोस्ती का नाजायज़ फ़ायदा उठाया है ना, तो अब मैं तुम लोगों को रास्ते पर लाऊंगी और पाई पाई के लिए मोहताज करूंगी। जिस प्रॉपर्टी के लिए वो सब किया है, जब वो प्रॉपर्टी ही नहीं रहेगी तब देखते हैं तुम दोनों क्या करते हो। और मुझे अपनी सो कॉल्ड सौतेली मॉम से भी सारे हिसाब करने हैं। So just wait and watch. उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया अपनी मॉम के पास आकर बैठ जाती है। श्रेया की मॉम उससे कहती है, श्रेया बेटा इनसे मिलो, ये आराधना कपूर मेरी कॉलेज की सहेली, बहुत दिनों बाद हम आज मिले हैं। कॉलेज के बाद कभी मिलना ही नहीं हुआ। ये अपनी ज़िंदगी में और मैं अपनी ज़िंदगी में इतना बिजी हो गए थे कि कभी मिल ही नहीं सके। श्रेया मन में कहती है, अच्छा हुआ आप इनसे इतने दिनों तक नहीं मिली, आपको तो इसके जैसी औरत से दूर ही रहना चाहिए। पर अब ये हमारी सामने वाले विला में रहने आए हैं। मैंने आते वक्त इसे देखा और हमारे यहाँ डिनर के लिए बुलाया। श्रेया आराधना जी की तरफ देखकर एक जुटी मुस्कान के साथ उन्हें कहती है, ही आंटी। आराधना श्रेया से कहती है, हेलो बेटा, आप बेहद ही प्यारी है, आपसे मिलकर अच्छा लगा। श्रेया आराधना को देखकर कहती है, थैंक यू आंटी, मुझे भी आपसे मिलकर अच्छा लगा। मन में कहती है, पर मुझे आपसे मिलकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, आपने मेरे साथ जो किया है ना उसकी भी कीमत आपको चुकानी पड़ेगी मेरी प्यारी सौतेली माँ। उद्धरण चिन्ह कोष्टक डॉट। श्रेया बाकी के दो लोगों की तरफ देखती है और फिर अपनी मॉम की तरफ, जैसे उन्हें इनके बारे में पूछ रही हो। वैसे श्रेया उन्हें बहुत अच्छी तरह से जानती थी, पर ये उसके मॉम को नहीं बता सकती ना। श्रेया की मॉम उसकी बात समझकर उसे बताती है, रेवा की तरफ पॉइंट करके ये आराधना की बेटी रेवा कपूर और राज की तरफ देखकर ये उसके हस्बैंड राज मल्होत्रा।
श्रेया उन्हें ही कहती है। राज और रेवा भी उसे ही कहते हैं। रेवा तो श्रेया की खूबसूरती देखकर ही जल बुन गई थी। राज तो जब से श्रेया आई तब से उसे ही निहार रहा था। श्रेया लगी इतनी ब्यूटीफुल रही थी, कोई भी देखे तो बस देखता ही रह जाए। रेवा जब ये देखती है तो उसे और गुस्सा आता है और राज को आंखें दिखाती है। राज तब जाकर श्रेया से अपनी नज़र हटाता है। सिया जी उन्हें श्रेया को इंट्रोडक्शन देती, ये मेरी बेटी श्रेया मेहरा अभी ट्वेल्थ में है। श्रेया का नाम सुनकर तीनों पहले शोक हो जाते हैं और फिर नॉर्मल होते हैं। रेवा अपने मन में कहती है, इसका भी नाम श्रेया, एक श्रेया गई नहीं दूसरी आ जाती है, पर ये उसे से भी कहीं ज़्यादा खूबसूरत है। और अपना सर झटक देती है। वो खुद से ही कहती है, ये मैं क्या सोच रही हूँ। इसी तरह थोड़ी देर बातें करने के बाद सब डाइनिंग टेबल पर जाकर बैठ जाते हैं। सर्वेंट उन्हें डिनर सर्व करता है। सब लोग अपना अपना खाना खाते हैं। डिनर के दौरान राज श्रेया को ही देख रहा था, देख क्या गुर रहा था। श्रेया को जब अपनी ऊपर किसी की नज़र का एहसास होता है तो वो ऊपर देखती है, तब उसे राज खुद को घूरता हुआ दिखता है। जब राज श्रेया को उसको देखता हुआ देखता है तो उसे स्माइल पास कर देता है। श्रेया को उसके ऐसा करने से गिना रही थी, वो उसे अपनी नज़रें फेर लेती है और अपना डिनर जल्दी जल्दी खत्म करने लगती है। राज जब श्रेया को ऐसा करते देखता है तो शर्मिंदगी से अपनी नज़रें श्रेया के ऊपर से हटा लेता है। पर राज को श्रेया को घूर कर देखते हुए रेवा ने देख लिया था, वो राज को एक गुस्सा वाला लुक देती है। पर राज को उससे कुछ फर्क ही नहीं पड़ता, वो अपना डिनर करने लगता है। डिनर के बाद रेवा, राज और आराधना अपने विला चले जाते हैं। श्रेया और सिया जी वही हॉल में बैठकर बातें करने लगते हैं। श्रेया उन्हें अपने एग्जाम और छुट्टी का बताती है। सिया जी उसे मन लगाकर पढ़ने का बोलती है और अपनी सेहत का भी ख्याल रखने का बोलती है और ऐसे ही एक दूसरे का दिन भर का हाल चाल पूछने के बाद दोनों अपने अपने रूम में चली जाती है। श्रेया अपने रूम में आने के बाद बाथरूम फ्रेश होने चली जाती है, नाइट सूट पहनकर बेड पर बैठ जाती है और नीचे जाने के बाद जो हुआ सब याद करने लिया है। रेवा, राज और आराधना को देखकर अपने साथ जो उन लोगों ने जुर्म किए हैं वो सब उसे याद आते हैं। कैसे उसके पापा के ऑफिस जाने पर आराधना उससे घर का सारा काम कराती थी, उसे हमेशा डरा धमका कर रखती थी। कैसे उससे कोई गलती होने पर खाना नहीं देती थी। सब याद करके श्रेया के आंखों में पानी आ जाता है। कैसे कोई किसी को बस प्रॉपर्टी के लिए धोखे से मारकर खुशी से जी सकता है। थोड़ी देर बाद खुद को संभल कर बैठ जाती है और उनसे बदला लेने का ठान लेती है। उसके साथ किए हुए हर एक अन्याय के लिए वो उन्हें सजा देगी, पर उसके लिए उसे और मजबूत बनाना पड़ेगा। उसे अपनी मॉम को भी सेफ रखना था, इसलिए वो पहले अपनी पावर का लेवल बढ़ाने का फैसला करती है, जो कि अभी फर्स्ट लेवल पर है। वो अंगूठी को आवाज़ देती है और उसे अपनी पावर बढ़ाने का कोई उपाय मांगती है ताकि वो जल्दी से अपनी सारी पावर पा सके। अंगूठी श्रेया के आवाज़ देने से उसे पावर बढ़ाने के लिए अपनी स्टोर स्पेस से एक किताब देती है, जिससे वो उस किताब में बताए गए बातों के अनुसार अपनी पावर बढ़ा सके।
श्रेया अंगूठी की दी गई किताब लेती है। अंगूठी उससे कहती है, अगर आपको मुझे से फिर से कोई काम हो तो बस आप अपनी रिंग फिंगर पर जहां आपने मुझे पहनाया है वहां पर रब कर देना, मैं आपके सामने हाजिर हो जाऊंगी, अभी मैं आराम करने जा रही हूँ। श्रेया उसे सिर्फ औ कहती है। श्रेया अंगूठी से मिली हुई किताब लेकर स्टडी टेबल पर बैठ जाती है। वो उस किताब को पढ़ने लगती है। लगभग आधे घंटे बाद पूरी किताब पढ़ने पर वो उसमें लिखी हुई विधि के अनुसार ध्यान में बैठ जाती है। किताब में पढ़े हुए मंत्र उच्चार करने लगती है अपने मन में। तकरीबन दो घंटे बाद श्रेया अपनी आंखें खोलती है, तब उसे पता चलता है कि उसकी पावर सेकंड लेवल पर पहुंच गई है। उसकी जो पावर थी उसमें वृद्धि हुई है। श्रेया को ये जानकर बहुत ही खुशी होती है। उसने सिर्फ दो घंटे में अपनी पावर का सेकंड लेवल पार कर दिया था। इसी तरह वो रोज करेगी तो जल्दी ही अपनी सारी पावर हासिल कर लेगी। श्रेया वो किताब वापस अंगूठी के स्टोर स्पेस में रख देती है। दीवार पे लगी वॉच पर टाइम देखती है, तब उसे पता चलता है कि बारह बज गए हैं तो वो सोने के लिए बेड पर चली जाती है। बेड पर लेटते ही वो अपनी आंखें बंद करती है। जल्दी ही श्रेया गहरी नींद में चली जाती है। आखिर दिन भर इतनी भागदौड़ जो की थी। सिंघानिया विला। इधर शिव अपने रूम में बेड पर लेटकर सोने की कोशिश कर रहा था, पर उसे नींद ही नहीं आ रही थी। जैसे ही आंखें बंद करता उसके सामने श्रेया का मुस्कुराते हुआ चेहरा नजर आता, जिस वजह से वो सो ही नहीं पा रहा था। वो बेड से उठ जाता है, अपना मोबाइल और कार की कीज लेकर विला से बाहर चला जाता है। विला के बाहर आकर वो अपनी ब्लैक लैम्बोर्गिनी में बैठकर वहां से कहीं चला जाता है। आधे घंटे में मेहरा विला के पीछे वाले रोड पर एक ब्लैक लैम्बोर्गिनी रुकती है। ये किसी और की नहीं बल्कि शिव सिंघानिया की ही थी। ये आए हैं अपने दिलबर का दीदार करने, यानी कि हमारी श्रेया का। इन सबसे बेखबर श्रेया आराम से अपने नींद में मीठे मीठे ख्वाब बुन रही है। शिव कार से निकलकर उसे लॉक करता है और दीवार कूदकर मेहरा विला के बैक साइड के एरिया में एंटर करता है। वहां से वो पाइप चढ़कर श्रेया के रूम की बालकनी में एंटर करता है। शिव ने जो ट्रेनिंग ली थी वो अब काम आ गई। बड़े खानदान के वारिस को पहले से ही सभी तरह की ट्रेनिंग दी जाती है, फाइटिंग की, गन शूटिंग। शिव ने ब्लैक कमांडो फोर्स की ट्रेनिंग ली थी और ऐसी ही कई सारी ट्रेनिंग शिव ने ली है। बालकनी डोर आज भी खुला ही था। श्रेया आज भी बालकनी का डोर बंद करना भूल गई थी, जैसे शिव के लिए ही ओपन रखा हो, पर ऐसा नहीं था। पर इसे क्या, शिव तो आसानी से श्रेया के रूम में एंटर हो गया है। शिव बालकनी से रूम में एंटर करता है तो उसकी नज़र बेड पर सो रही श्रेया पर ठहर जाती है। श्रेया ने इस समय ढीली सी टी शर्ट और शॉर्ट ढाले हुए थे जो कि उसके थाई से ऊपर थे। उसका ब्लैंकेट आधा उसके ऊपर और आधा जमीन पर था। वो अपने टेडी को हक करके सो रही थी। वो बहुत ही क्यूट और हॉट दोनों ही लग रही थी। जब शिव की नज़र उस टेडी पर जाती है तो उसकी भवें ऊपर उठती है। उसे उस टेडी से जलन हो रही थी। वो उसे घूर कर देखता है। उसे लगता है कि ऐसे कैसे कोई उसकी श्रेया के इतना करीब रह सकता है, ये हक सिर्फ उसका है। अब क्या ही कर सकते हैं इतने बड़े businessman the great Shiv Singhania को एक टेडी से जलन हो रही थी।
वो जल्दी से बालकनी का डोर बंद करके श्रेया के बेड के पास चला जाता है। उसके बाद श्रेया ने जिस टेडी को हक करके सोई थी उसे उठाकर बेड के साइड टेबल पर रख देता है। उसके इस हरकत से श्रेया कसमसा जाती है तो वो अपने हाथ से उसके बाल सहलाने लगता है, जिससे श्रेया नॉर्मल हो जाती है और शिव को हक करके सो जाती है। उसके इस तरह उसे हक करके सोने से शिव के चेहरे पर एक छोटी सी स्माइल आती है, वो भी उसे टाइट हक करके निहारने लगता है। अगर किसी ने इस समय शिव सिंघानिया के होठों पर स्माइल देखी होती तो वो पागल ही हो जाता, क्योंकि शिव हमेशा बिना इमोशन के और कोल्ड मैन की तरह रहता था। लड़कियों ने अगर शिव को स्माइल करते देखा होती तो वो अपना दिल ही हार जाती उस पर। वैसे भी बिना स्माइल के भी कितनी लड़कियां उसकी दीवानी थी, मगर हमारे शिव साहेब किसी को गास ही नहीं डालते थे। लोगों को तो ये भी लगता है कि शिव सिंघानिया गै है, पर ऐसा कुछ भी नहीं था। ऐसी अफवाहें भी है। शिव इन सब बातों पर ध्यान ही नहीं देता। शिव श्रेया को और खुद के ऊपर ब्लैंकेट को अच्छी तरह से ओढ़ता है। श्रेया को ऐसे आराम से अपने बाहों में सोता देखकर उसे बहुत ही अच्छा लगता है। उसकी नज़र श्रेया के होठों पर पड़ जाती है, मानो वो उसे ही बुला रहे हो। शिव एक नज़र श्रेया को देखकर अपने सख्त होठों को श्रेया के चेरी जैसे मुलायम होठों पर रख देता है और अपने होठों से श्रेया के नीचे वाले होठ को लीक करने लगता है। पहले तो उसने सोचा था वो एक छोटी सी किस श्रेया के लीप पे करके साइड हट जाएगा, बट अब वो उसकी थ्रोइंग किसेस से बहकने लगता है। छोटी सी किस थ्रोइंग किसेस बढ़ी और पैशनेटिंग किस थ्रोइंग किसेस में बदल जाती है। श्रेया को तो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा था, वो आराम से सो रही थी। थोड़ी देर बाद वो भी शिव के होठों को चाटने लगती है। एक्चुअली वो अपने सपने में आइसक्रीम समझकर शिव के होठों को चाटने लगती है। उसे तो बस आइसक्रीम ही लगी थी, बट असल में वो शिव सिंघानिया के होठ होते हैं। शिव जब श्रेया को भी अपने होठ लीक करके देखता है तो वो और भी पैशनेट किस श्रेया को करने लगता है। वो श्रेया के होठ खोलने की कोशिश करता है, पर श्रेया अपने होठ ही नहीं खोल रही थी। इस पर शिव अपने एक हाथ श्रेया के टॉप के अंदर ले जाता है और और उसकी कमर पर एक चुटकी लेता है, जिसे श्रेया के होठ खुल जाते हैं। शिव अपनी टंग उसके मुंह में ले जाकर एक्सप्लोर करने लगता है। उसी एक साथ उसका एक हाथ श्रेया के पेट को सहला रहा था और दूसरा श्रेया का गाल शिव श्रेया के ऊपर लेटा था। शिव जब देखता है श्रेया को सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है तो उसे किस करना छोड़ देता है। उसके सर को अपने सर से लगता है। श्रेया के बालों को सहलाकर उसे शांत करने लगता है। जल्दी श्रेया शांत होकर फिर से उसकी बाहों में सो जाती है। शिव जब श्रेया को नॉर्मल होकर फिर सोता देखता है तो उसे आराम से अपने कंधे पर उसका सर रखकर हक करके उसको निहारने लगता है। वो सोती हुई श्रेया को देखकर कहता है, जान अब तो आराम से सो रही है, मेरी नींद उड़ा के। देखिए लो मैं फिर आ गया चोरी छुपे आपके कमरे, आपको देखने पर आपको तो कोई खबर ही नहीं। आप ना जल्दी से अपना ट्वेल्थ पास कर लो, फिर मैं आपको अपने बारे में बताऊंगा कि मैं आपसे कितना प्यार करता हूँ। आप सिर्फ और सिर्फ मेरी है, समझिए आप।
उद्धरण चिन्ह डॉट। ये सब वो श्रेया को देखकर कह रहा था। इन सबसे बेखबर श्रेया आराम से सो रही थी, पर वो अपने आप को बहुत ही सेफ महसूस कर रही थी, इसीलिए तो वो इतनी आराम से सो रही थी। नहीं तो कुछ गलत लगता तो वो जल्दी ही उठ जाती। वैसे भी उसके दिल ने तो जब पहले बार शिव को देखा था तभी अपना बना लिया था, पर वो अपनी ही उलझनों में इतनी व्यस्त हो गई थी कि उसे इस बात का पता ही नहीं चला। श्रेया को यूं ही निहारते निहारते शिव को कब नींद आई उसे पता भी नहीं चला। ये से ही दोनों एक दूसरे को हक करके सो रहे थे और बालकनी से आती चांद की रोशनी उनके ऊपर पड़ने से दोनों बहुत ही प्यारे लग रहे थे। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, फिर मिलते नेक्स्ट एपिसोड में। आगे क्या होता है स्टोरी में जानने के लिए देखिए कल का एपिसोड। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट भी करना ना भूलना।